कि जो स्कूल हम चूज़ करने जा रहे हैं वो हमारे लिए सही है। पता चला कि डिस्टेंस कम वाले स्कूल हैं हमारे सामने ऑप्शन में, पर जानकारी के अभाव में हम वो स्कूल ना ले सके।
सर हम लोग ये भी चाहते हैं कि अगर एक दिन पहले ना सूची अपलोड हो पाए तो जब सूची अपलोड हो उसके दो घंटे बाद से काउंसलिंग चालू हो। ये नहीं कि आपने सूची चस्पा की और आप कहने लगे कि आप काउंसलिंग के लिए आएँ।
तो महिला शिक्षिकाएँ चाहती हैं कि हमें हम आश्वस्त हो जाएँ कि ये वाला स्कूल हमको चाहिए, क्योंकि आधे घंटे में सर ये पॉसिबल बिल्कुल भी नहीं है कि पूरे जनपद के एक एक स्कूल के बारे में फ़ोन करके भी आप किसी से जानकारी नहीं ले सकते।
जो गैर जनपद से यहाँ पर शिक्षक आए उन्हें ढाई महीने का समय बीत गया है, लेकिन अभी तक उन्हें विद्यालय का।
लंबे अरसे बाद अंतर्जनपदीय तबादलों के बाद अपने गृह जनपद सीतापुर पहुंचे बेसिक शिक्षक बीएसए ऑफिस सीतापुर में मौजूद हैं और इनका 16 तारीख को काउंसलिंग है, यानी दो ठीक दो दिन बाद इन्हें विद्यालय का आवंटन होना है। लेकिन इन शिक्षकों की मांग है कि इन्हें अभी तक ये नहीं पता है कि कौन सा विद्यालय किस जगह पे है, इन्हें या यूँ कहें कि भौगोलिक स्थिति का ज्ञान नहीं है कि कौन सा विद्यालय कहाँ पे स्थिति है स्थित है। हम बात करते हैं जो बेसिक शिक्षक है जिनका अंतर्जनपदीय तबादलों के तहत तबादला हुआ है और ये सीतापुर पहुंचे हैं, इनकी क्या मांग है और बीएसए से इनकी क्या वार्ता हुई है। तो कितने दिन बाद आपका तबादला हुआ है और तबादला हुए कितने दिन हो गए?
सर तबादला इससे पहले जो है 20 में हुआ था, 2020 में फरवरी में हुआ था। उसके बाद अभी हम लोगों का तबादला हुआ है और इस जनपद में ज्वाइन किए हुए हमें लगभग दो से ढाई महीने हो रहे हैं। और सचिव बेसिक शिक्षा के निर्देशानुसार ये हमें बताया गया है कि जो विद्यालय खुलेंगे, जो आवंटित किए जाएंगे, उनकी सूची एक घंटे पहले चिपका दी जाएगी यहाँ पे। अब सर सीतापुर इतना बड़ा जनपद है, 19 ब्लॉक का जनपद है, ये संभव नहीं है महिला शिक्षिकाओं के लिए कि एक घंटे आधे घंटे में ये निर्धारित कर पाना कि हमको पहला का ये स्कूल चाहिए, महमूदाबाद का ये स्कूल चाहिए, चूँकि भौगोलिक स्थिति सीतापुर की बहुत ज़्यादा है। तो हमारी मांग महिला शिक्षिकाओं की, सबकी स्थानांतरित शिक्षकों की मांग ये है कि कम से कम एक दिन पहले वो वो विद्यालयों की सूची जारी की जाए, जिससे पर्याप्त समय मिल सके, सब अपना आवंटन जो है एकदम दुरुस्त तरीके से कर सके, उसमें किसी भी तरह की कोई भ्रम की स्थिति ना रहे। चूँकि अभी मछरेटा में बहुत जल्दी सबको पता होगा एक दुखद अप्रिय घटना हुई थी, तो ऐसी कोई वारदात ना हो। तो महिला शिक्षिकाएँ चाहती हैं कि हमें हम आश्वस्त हो जाएँ कि ये वाला स्कूल हमको चाहिए, चूँकि आधे घंटे में सर ये पॉसिबल बिल्कुल भी नहीं है कि पूरे जनपद के एक एक स्कूल के बारे में फ़ोन करके भी आप किसी से जानकारी नहीं ले सकते हैं।
इससे पहले आप किस जनपद में तैनात थे और कितना समय हो गया है आपको गैर जनपद में अपनी सेवाएं देते हुए?
सर 2 मई 2018 की मेरी ज्वाइनिंग है और इससे पहले मैं फिरोज़ाबाद डिस्ट्रिक्ट में तैनात था और लगभग पाँच साल एक महीने की मेरी पूरी सेवा हो चुकी है बेसिक शिक्षा में।
जी, आप इससे पहले कहाँ पे तैनात थीं और कितने वर्षों तक अपनी सेवाएं दी?
सर, लखीमपुर जनपद में मेरी तैनाती हुई थी सन 2015 में नवंबर में, लगभग आठ साल होने को है, तब हमें ट्रांसफ़र मिला है, हम अपने जनपद में आ पाए।
जी आ, क्या मांग है आपकी, क्या चाहती हैं?
मांग हमारी यही है बीएसए सर से कि हम लोगों को सूची एक दिन पहले जारी कर दी जाए, जिससे हम श्योर हो सकें, क्योंकि उस दिन इतना हौच पौच होगा, इतनी भीड़ होगी तो हमारे लिए जानना मुश्किल हो जाएगा कि जो स्कूल हम चूज़ करने जा रहे हैं वो हमारे लिए सही है। पता चला कि डिस्टेंस कम वाले स्कूल हैं हमारे सामने ऑप्शन में, पर जानकारी के अभाव में हम वो स्कूल ना ले सकें। इसके लिए हमारी रिक्वेस्ट है बीएसए सर से, सचिव महोदय से कि हमें एक दिन पहले सूची जारी कर दें।
जी आ, आप कितने वर्षों से अपनी सेवाएं और किस जनपद में दे रही थी?
सर मैं भी लखीमपुर जनपद में सन 2015 से हूँ और अभी ट्रांसफ़र होके आई हूँ और यहाँ पे ढाई महीने हो चुके हैं मुझे।
यहाँ पे ढाई महीने हो गया, ढाई महीने से आपको अभी तक विद्यालय नहीं आवंटित हुआ है, कहाँ पे फिर आप अपनी अटेंडेंस लगा रही, कहाँ सेवाएं दे रही हैं?
सर बीएसए ऑफिस में ही हम लोग अपनी अटेंडेंस डेली आते हैं और लगाते हैं और फिर चले जाते हैं।
जी, कुछ और यहाँ पे शिक्षक और शिक्षिकाएं हैं, बात करते हैं उनसे। ये बताइए कि ढाई महीने हो गए हैं, अभी तक जो है आप लोगों को तैनाती नहीं दी गई है, तो कुल कितने करीब ऐसे शिक्षक शिक्षिकाएं हैं जिनका तबादला ढाई महीने बाद पहले हुआ था?
सर चार सौ से लमसम है अब यहाँ चार सौ सत्तासी। सर हम लोग ये भी चाहते हैं कि अगर एक दिन पहले ना सूची अपलोड हो पाए तो जब सूची अपलोड हो उसके दो घंटे बाद से काउंसलिंग चालू हो। ये नहीं कि आपने सूची चस्पा की और आप कहने लगे कि आप काउंसलिंग के लिए आए। कम से कम व्यक्ति को जो फर्स्ट नंबर पे आ रहा है तो उसको टाइम तो मिले कि वो स्कूल जान सके कि कहाँ पे है।
क्या मांग है? आप कहना चाह रही हैं कि आपको जो विद्यालय की सूची है वो एक दिन पहले उपलब्ध करा दी जाए।
वो करीब एक दिन पहले उपलब्ध करा दी जाए, लेकिन सर कह रहे हैं जैसे दिशा निर्देश आएंगे तो अगर नहीं सर एक दिन पहले हो पा रही है तो हमको करीब दो ढाई घंटे पहले तो मिले तो हम स्कूलों की लोकेशन पता कर सकें।
कब काउंसलिंग होगी आपकी?
सोलह को।
सोलह को। कुछ और शिक्षक हैं, आप बताइए कि कहाँ पे किस जनपद में आप सेवाएं दे रहे थे और कितने वर्ष बाद आपको गृह जनपद में तैनाती मिली है?
2016 से मैं रायबरेली जनपद में कार्यरत था।
जी।
अभी 2023 में हमें सीतापुर अपने जनपद आने को मिला है। एक समस्या ये भी है कि इतने दिन सैकड़ों किलोमीटर दूर रहने के बाद यदि आदमी अपने ज़िले में आता है और उसको एक कोने से दूसरे कोने में भौगोलिक स्थिति जो सीतापुर की है, रामपुर मथुरा ले लीजिए और पिसावा ले लीजिए, अगर उसको अपने घर से 100 किलोमीटर मिलता है तो उसका अंतर्जनपदीय आना कोई महत्व नहीं रखता है। इसलिए मेरा प्रशासन से या बीएसए साहब से या महानिदेशक महोदय से ये अनुरोध है कि इस तरह से सूची चस्पा की जाए, पहले पर्याप्त समय हम लोगों को दिया जाए जिससे हम अपने स्कूल को अच्छी तरह से चयन कर सकें। यही हम हमारी मांग है।
जी बिल्कुल, आपसे जानना चाहेंगे कि आप लोग क्या चाहते हैं, कितने समय पहले आपको विद्यालयों की जो सूची है वो उपलब्ध हो जाए जी, कि आपको पर्याप्त समय मिल जाए, मिल पाए विद्यालय सेलेक्ट करने का?
सर कम से कम एक दिन पहले हमें सूची मिलनी चाहिए और अगर ये संभव नहीं हो पाता है कैसे भी तो कम से कम सूची चिपकाने के बाद दो घंटे या ढाई घंटे का पर्याप्त समय दिया जाए, जिससे कम से कम जिनका शुरुआती दौर में जिनको पहले 10-20 महिलाएं बहनें अपनी जानी हैं उनको कम से कम सर दो घंटे ढाई घंटे का समय मिल सके, ताकि जो है इधर उधर फ़ोन करके वो पता कर सके कि ये वे विद्यालय मेरी सूची में इनकी भौगोलिक स्थिति क्या है।
कुछ बताया गया है बीएसए ऑफिस से कि आपको कितनी देर पहले वो सूची दी जाएगी?
सर ने ये बोला है कि जब पोर्टल खुलेगा, जब सर्वर आएगा, पोर्टल खुल जाएगा, उससे जो है तुरंत सूची चिपका के उसके बाद एक घंटे डेढ़ घंटे का हम समय आपको देंगे, ऐसा उन्होंने बोला। लेकिन कल चूंकि एक काउंसलिंग हुई है, उसमें जैसे ही लिंक ओपन किया गया उसके बाद जो है आधे घंटे में ये बताया जाने लगा कि आपका लिंक एक्सपायर हो जाएगा, आप तुरंत आके विद्यालय फीड कर दीजिए। तो अगर 16 तारीख को ऐसी स्थिति बनती है, हमें समय नहीं दिया जाता है, तो उस कंडीशन में बड़ी भ्रम की स्थिति बन जाएगी।
तो आगे क्या आपका कदम रहेगा? मान लिया आपको समय नहीं दिया जाता है, सोलह तारीख को काउंसलिंग है, विद्यालय आपको चूज करना ही करना है, उस स्थिति में आप लोग क्या करेंगे आगे?
सर अगर हमें दो घंटे से भी कम समय दिया जाता है, मतलब वर्स्ट कंडीशन में, पहले तो हमारी मांग है एक दिन पहले हमें सूची दी जाए, अगर ऐसा नहीं हो पाता है फिर भी दो घंटे का समय हमें प्रॉपर चाहिए। अगर दो घंटे का समय हमें नहीं दिया जाता है तो फिर हम काउंसलिंग से बहिष्कार करेंगे फिर, क्योंकि कोई ऑप्शन नहीं बचेगा हमारा।
एक जी एक महत्वपूर्ण जानकारी जानना चाहते हैं कि आप लोगों का जो बेसिक शिक्षा विभाग है वो आ, सारी चीजें मानव संपदा पोर्टल पर या ऑनलाइन जो है उपलब्ध कराता है, क्या ये जो विद्यालय है इनकी सूची अभी तक ऑनलाइन नहीं की गई है?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। ऑनलाइन अभी तक हम लोगों को नहीं पता। अगर हम लोगों को रिक्त रिक्तियों की सूची, आवंटित होने वाले विद्यालयों की सूची हम लोग को पता होती तो अभी ये स्थिति नहीं होती, हम लोग भ्रम की स्थिति में नहीं होते।
जी बिल्कुल। तो हमारे साथ जी आप कुछ कहना चाह रही थी?
सर बस यही कहना है कि जैसे कि फीमेल्स यहाँ पे लगभग साठ प्रतिशत फीमेल्स हैं टोटल ट्रांसफ़र जितने हुए हैं, तो सबके साथ वही दिक्कत है कि अगर देर से सूची आई तो हम लोग को विद्यालय की भौगोलिक स्थिति जानने में बड़ी दिक्कत होगी, क्योंकि काफ़ी बड़ा ज़िला है हमारा सीतापुर और काफ़ी फैलाव है, उन्नीस ब्लॉक हैं, तो उसमें कहाँ किसको ब्लॉक में किस कौन सा स्कूल मिलेगा, वहाँ की कंडीशन कैसी है, आने जाने का रास्ता कैसा है, ये सब चीज़ें हमको अगर एक दिन पहले या शाम में या सुबह सुबह मॉर्निंग में ही मिल जाए तो बेसिकली यहाँ पे रिक्वेस्ट तो सचिव सर से ही है, क्योंकि बीएसए सर के हाथ में ये नहीं है, ये तो हम लोग को भी पता है।
जी। तो आप लोगों ने अभी तक कहाँ कहाँ गुहार लगाई, किसी को प्रार्थना पत्र दिया?
बीएसए सर से ही बात हुई थी हमारे सर लोगों की, हम लोग सब लोग गए थे, उनसे बात हुई थी, तो उन्होंने बस यही बताया कि एनआईसी से जब लिस्ट अपलोड होगी तभी हम आपको एक डेढ़ घंटा पहले ही आपको बता पाएंगे।
वो आपको मतलब आ, कहने का पर्याय ये है कि वो आपको ऑनलाइन नहीं उपलब्ध कराएंगे, मैनुअली ही उपलब्ध कराएंगे लिस्ट।
हाँ, मैनुअली।
या एक अहम जानकारी चाहते हैं कि करीब 400 के आसपास आपने बताया कि शिक्षकों के तबादले हुए हैं, उसमें 60 परसेंट महिलाएं हैं, तो जो आपको विद्यालय जो सेलेक्ट करना होगा, चूज करना होगा, उसमें कितने ऑप्शन दिए जाएंगे?
जी हाँ, लगभग साठ प्रतिशत।
केवल एक ही चूज करना होगा या कई विद्यालय सेलेक्ट कर सकते हैं?
नहीं, एक ही चूज़ कर सकते हैं, लेकिन आप यहाँ से जैसे कि लिस्ट जो चस्पा होगी उसमें आप अपने पांच विद्यालय लेके जाएं, मतलब कि एक टीचर पे पांच विद्यालय की ओपनिंग होनी है, तो उस हिसाब से अगर देखा जाए, लेकिन अब जो लास्ट के टीचर बचेंगे, जो हमारे मेल शिक्षक हैं, उनके लिए तो ऑप्शन बहुत ही कम रह जाएंगे। तो ये चीज़ है कि अब जो पहला सबसे पहले जो टीचर जाएगा दिक्कत उसके साथ भी है, और जो बाद के टीचर हैं दिक्कत उनके साथ भी है।
जी बिल्कुल। तो ये हमारे साथ शिक्षक शिक्षिकाएं मौजूद हैं बीएसए ऑफिस पे, जिनका अंतर्जनपदीय तबादलों के तहत इन्हें गृह जनपद मिला है और करीब ये आठ साल और दस साल तेरह साल से पूरे गैर जनपद में अपनी सेवाएं दे रहे थे और करीब ढाई महीने हो गया इनको सीतापुर आए हुए और अभी तक इन्हें विद्यालय आवंटित नहीं हो पाया है। और आपको बता दें ठीक दो दिन बाद यानी 16 तारीख को इनकी काउंसलिंग होनी है और इस दौरान इन्हें बहुत ही कम समय मिलेगा विद्यालय अपना चयन करने में। तो इन शिक्षक शिक्षिकाओं की मांग है कि इन्हें कम से कम एक दिन का समय दिया जाए ताकि वो समझ सकें कि कौन सा विद्यालय कितनी दूर स्थिति है, क्योंकि भौगोलिक ज्ञान नहीं है, सीतापुर बड़ा जिला है। तो इनकी मांग है कि एक दिन का समय दिया जाए ताकि वो जान सकें कौन सा विद्यालय किस जगह पे स्थित है। और आपको बता दें कि करीब तीन सौ बासठ शिक्षक शिक्षिकाओं का यहाँ पे अंतर्जनपदीय तबादलों के तहत सीतापुर में तैनाती दी गई है और इसमें करीब साठ फीसदी महिलाएं हैं। तो महिलाओं की सेफ्टी का भी एक सवाल है क्योंकि दूर दूर विद्यालय स्थित हैं, सीतापुर बड़ा जिला है। तो इन शिक्षक शिक्षिकाओं की मांग है जब काउंसलिंग हो तो उसे एक दिन पहले इन्हें उन्हें वह सूची उपलब्ध करा दी जाए या ऑनलाइन कर दी जाए ताकि ये जान सकें इन्हें कौन सा विद्यालय इनके लिए उपयुक्त रहेगा। सीतापुर से कैमरा पर्सन हसन गोगा के साथ प्रियांशु मिश्रा।
खबर आपकी, नजर हमारी। देखते रहिए eye India.